और भाई बहनों क्या हाल चाल है यार, बहुत बहुत स्वागत है उनका जो मेरे चैनल में पहली बार आए हैं। यार एक काम करो, चैनल के बाहर जाओ, सब्सक्राइब करो, घंटी बजाओ और अंदर आ जाओ। और जो मेरे चैनल में पहले भी आ चुके हैं यार, इसे तो अपना ही चैनल समझो। आज स्पेसिफिकली हम उन भाई बंधुओं के लिए वीडियो ला रहे हैं जो कि इस साल यानी कि ट्वेंटी ट्वेंटी वन में अपीयर करने वाले फॉर क्लास टेंथ बोर्ड। एक इंफॉर्मेटिव वीडियो रहने वाली है। सबसे पहले यार कुछ ऐसे Rumours है जो कि बहुत ज्यादा मार्केट में फैल रहे हैं, उसमें कितनी सच्चाई है उसके बारे में जानने वाले हैं। उसके बाद मैं आपको खुद अपना स्टोरी बताऊंगा ट्वेंटी फिफ्टीन से जब मैंने अपने टेंथ के बोर्ड्स दिए थे। कुछ सब्जेक्ट्स में मेरे प्री बोर्ड से बोर्ड्स में मार्क्स कम हो गए थे, कुछ सब्जेक्ट्स में ज्यादा ग्रोथ नहीं हुई थी, कुछ सब्जेक्ट्स में रैपिड ग्रोथ हुई थी। उन सब के बारे में आज बात करने वाले हैं। ये मेरे छह सब्जेक्ट्स हैं और उसके साथ साथ क्या इंपॉर्टेंस है आपके टेंथ के रिजल्ट्स का इन the long run, उसके बारे में भी बात करने वाले हैं। सबसे पहले यार यहाँ पे कुछ Rumours देख लेते हैं। सबसे पहला, प्री बोर्ड से घंटा फर्क नहीं पड़ता। मैं यहाँ पे जब आपको बताऊंगा ना कि यार कैसे मेरे साइंस और मैथ में प्री बोर्ड्स में इतने ज्यादा होने के बाद भी मेरे उससे भी कम हो गया। आप जब होम ग्राउंड में खेलते हो तब कंडीशंस कुछ अलग रहती है, आप जब फॉरेन कंडीशंस में आते हो तब कुछ अलग रहती है। पूरी कहानी आज डिस्कस करने वाले हैं। दूसरा रूमर जब देखने वाले हैं, बोर्ड तो पोस्टपोन होना ही है, अभी तक तो क्लासेस हुई नहीं है। आज लोग एक्सपेक्ट कर रहे थे कि हमारे एच आर डी मिनिस्टर सीधा आके बोल देंगे board exams are postpone, J E E is postpone, everything is postpone. लेकिन क्या हमें कुछ कॉन्क्रीट मिला आज? आज हमें कुछ भी कॉन्क्रीट नहीं मिला। तो इस चीज को तुम एज अ श्योरिटी अभी बिल्कुल भी नहीं ले सकते हो कि तुम्हारा जेईई मेन और बोर्ड जैसे इंपॉर्टेंट एग्जामिनेशंस पोस्टपोन होने ही वाले हैं, ठीक है। So this is definitely not a surety कि तुम्हारा बोर्ड पोस्टपोन हो जाएगा, क्या पता बाद में हो, लेकिन अभी के लिए कोई कॉन्क्रीट एविडेंस तुम्हारे पास नहीं है। तीसरी बात, class tenth is actually easier than class eleventh and class ninth. Class eleven भी आप दोगे अगले साल, लोगों को बहुत टफ लगता है, बहुत बहुत कम नंबर आते हैं। क्लास नाइन्थ आप देके आ चुके हो, आपको लग रहा हो कि यार नाइन्थ में तो कम नंबर आते थे, अभी तो कम से कम जब हमने फर्स्ट टर्म दिया, हमारा जो अभी प्री बोर्ड्स आने वाला है, जितनी प्रिपरेशन कर रहे इजी लग रहा है। Obviously I also think on the same lines. अगर कोई मुझे पूछेगा ना यार कि किसको तुम ज्यादा टफ बोलोगे, नाइन्थ को या फिर टेंथ को, मैं बोलूंगा नाइन्थ को। एट्थ से नाइन्थ ग्रेजुअल चेंज होता है, जो लेवल रहता है नाइन्थ का और टेंथ का, उसमें काफी सारी चीजें you know level के हिसाब से सेम रहती है, तो आपको एक ग्रेजुअल चेंज मिलता है, उस हिसाब से आपको इतनी दिक्कतें नहीं होती है। उसके बाद क्लास टेंथ के बाद मजे ही मजे है लाइफ में। आपने बहुत बार मीम देखा होगा ना कि क्लास टेंथ के बाद लोग बोलते हैं मजे ही मजे है, नहीं आता। ट्वेल्थ के बाद मजे ही मजे है, नहीं आता है। उसके बाद आपका ग्रेजुएशन खत्म होता है तब भी नहीं आता है।
मजे लाइफ में कभी नहीं है। क्लास टेंथ के बाद एक्चुअली आपका लाइफ ज्यादा हेक्टिक होने को आ गया है। आपको एक स्ट्रीम पकड़नी पड़ेगी, उसको मास्टर करनी पड़ेगी, ठीक है। अभी मान लो आपको समझ में नहीं आ रहा कि यार इसके बाद मुझे साइंस लेना है, कॉमर्स लेना है, आर्ट्स लेना है, लेकिन तुमको अगले सिक्स मंथ ने कभी ना कभी एक डिसीजन लेना पड़ेगा कि यार हाँ यार मुझे इस स्ट्रीम में थोड़ा बहुत पैशन है, थोड़ा बहुत इंटरेस्ट है, अब मैं इसको फॉलो करना चाहता हूं। आप सबके मन में ये डाउट होगा ही, इसीलिए मैं आपके लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज ला रहा हूं इस वीडियो में। India's biggest online education platform Unacademy brings you India's biggest ever boot camp for currently ten students for mission I I T J E E twenty twenty three। सबसे पहले यार ये समझना बहुत ज्यादा जरूरी है कि यार अभी आपके लिए क्या इंजीनियरिंग बैकग्राउंड बना हुआ है, क्या आप आई I T J E E में क्लियर करने के लिए पढ़ने वाले हो। देखो आई I T J E E में एनरोल बहुत लोग करते हैं, लेकिन जो बंदा एकदम इलेवेंथ पहुंच के एकदम क्रिस्टल क्लियर हो उसके दिमाग में यार कि हाँ मेरा ये पैशन है, इस चीज को मुझे फॉलो करना है, वो बंदा पहले से ही बाकियों से बहुत आगे रहता है। तो आप सबके लिए हम बाईस top educators of Unacademy are bringing you a seven day boot camp. आपके लिए थर्टी स्पेशल क्लासेस होने वाली हैं, जहां पे आपको थोड़ा बहुत सा आइडिया लग जाएगा कि यार हाँ यार क्या मेरा वेवलेंथ मैच कर रहा है आई I T J E E जैसा एक प्रीमियर लेवल एग्जामिनेशन क्रैक करने के लिए, या फिर मैं इस ब्रांड में नहीं फिट होता हूं। ये चीज आपको सात दिनों में पता चल जाएगी। उसके लिए अनअकैडमी आपके लिए स्कॉलरशिप टेस्ट भी ला रहा है। अगर आप इस अनअकैडमी के स्कॉलरशिप टेस्ट में, और ये टेस्ट का बेसिकली टेस्ट है आपका नेक्स्ट सैटरडे को, नेक्स्ट सैटरडे को आपका तीन घंटे का एग्जामिनेशन है। अगर आप यहाँ पे टॉप थ्री में आओगे, टॉप थ्री में आओगे तो आपको दो साल का अनअकैडमी का सब्सक्रिप्शन मिल जाएगा, यानी कि आपकी जितने भी कोचिंग की फीस है अगले दो साल की वो बच जाएगी अगर आप इसमें टॉप थ्री में रहोगे। अगर आप टॉप फोर्टी फिफ्टी में भी रहोगे तब भी आपके लिए अमेज़न के वाउचर्स है। तो इस चीज को समझ लो कि यार आपको नोट करके रखना है, जो भी हमारा डेडलाइन है कि यार यहां से यहां हमारे सात दिन टॉप एजुकेटर्स क्लास लेने वाले हैं। मैं खुद आयुष राठी के साथ इस संडे लाइव आने वाला हूं, जहां पे हम you know बात करने वाले हैं टेंथ और इलेवेंथ के बीच में क्या आपको चीजें चेंज करनी पड़ेगी ताकि आपको बेस्ट आउटपुट मिल सके। हर चीज का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, काइंडली चेक it out. अब बात करते हैं मेरे स्टोरी के बारे में। जब मैंने ट्वेंटी फिफ्टीन में, ठीक है, जब मैंने बेसिकली ट्वेंटी फिफ्टीन में अपना C B S E class tenth board दिया था, तब ऐसी बहुत सारी चीजें होती जो मैं आपको भी बताना चाहता हूं और क्या पता ये चीजें आपको इन्फ्लुएंस कर सके, ठीक है। हमारे जितने भी प्री बोर्ड्स होते थे सारे आउट ऑफ एटी होते थे। अगर मैं आपको बोलूं साइंस में I scored an impressive seventy nine point five out of eighty, लेकिन तभी बोर्ड्स में जाते आते हमारा जो मार्किंग सिस्टम था तब का, वो आपका ग्रेड्स में आता था। ए वन माने इक्यानवे से हंड्रेड परसेंटेज, ए टू माने आपका इक्यासी से लेकर नब्बे परसेंटेज, ठीक है। इसमें मेरा ग्रेड क्या है बताऊं, ए टू, ये आपका फाइनल प्री बोर्ड्स में, यानी कि मेरा यहाँ पे क्या हुआ था, लॉस। जब मैं प्री बोर्ड से बोर्ड्स की तरफ जा रहा हूं तो मेरा यहाँ पे क्या हुआ था, लॉस। अगर मैं बात करूं मैथमेटिक्स की, I was always very good at mathematics, not bragging, but I was always good. I scored an impressive eighty out of eighty. और जब मैं सेम चीज यहाँ पे भी गया ना, तो ये चीज मेरा ए टू आया फाइनल में। सो, आप इस चीज को समझ सकते हो कि यार एक होता था हमारे टाइम पे फॉर्मेटिव असेसमेंट एफ ए, एक होता था हमारे टाइम पे summative assessment that is S A, ठीक है। मेरा final S A that is S A two में मेरा ये चीज आया था, लेकिन तब भी ये दोनों मेरा जब मैंने फर्स्ट टर्म भी ऐड किया, सेकंड टर्म भी ऐड किया, पूरा मिला के ए वन रहा, लेकिन तब भी ये दोनों चीजें मेरी ए टू हो गई थी। यहाँ पे जब मैंने इंप्रेसिव स्कोर किया था सेवेंटी नाइन पॉइंट फाइव और यहाँ पे एटी, उसके बावजूद आप एक चीज समझो, M S Dhoni India one of the best white ball cricketers, ठीक है, उन्होंने भी आज तक कभी इंटरनेशनल में जाके, कभी भी अपने किसी फॉरेन ग्राउंड में जाके इंटरनेशनल सेंचुरी नहीं बनाई है। तो इस चीज को समझो कि यार आपका होम ग्राउंड आपका होम ग्राउंड होता है। आप जिस स्कूल में पढ़ रहे हो नाइन टेंथ इलेवन ट्वेल्थ में आपको पता है टीचर्स कैसा सेट करने वाले क्वेश्चन पेपर, क्वेश्चन पेपर का आपका लेआउट कैसा रहता है, टीचर्स किस हिसाब से सोचते हैं आपको पता है, तो आपका होम कंडीशन हो गया। आपका बोर्ड एग्जामिनेशन आपके हिसाब से नहीं चलता, आपको बाहर जाके देना पड़ता है बोर्ड एग्जामिनेशन, तो थोड़ी बहुत चीजें आपके दिमाग में अलग रहती है। तो उस हिसाब से आप कैसे अपने आप को डालते हो सिचुएशन में, वो तीन घंटे आपके लिए कैसे फेयर आउट होते हैं, उस चीज के ऑथर सिर्फ आप ही हो। तो इसीलिए बहुत बार ऐसा भी होगा कि आपका प्री बोर्ड से भी बोर्ड्स में कम नंबर आएंगे, बहुत बार ऐसा हो कि आप ब्लैकआउट हो जाओगे। शुरुआत का जो आधा घंटा होता है ना किसी भी बोर्ड एग्जामिनेशन का, वो बहुत ज्यादा क्रूशियल होता है। और इस केस में मैं यहाँ पे इन दोनों एग्जामिनेशन में शुरुआत में प्रेशर बहुत था यार कि मैंने यहाँ पे सेवेंटी नाइन पॉइंट फाइव और अस्सी स्कोर किया था out of eighty, which is quite an impressive score. लेकिन जब शुरुआत में तो एक्सपेक्टेशन के साथ बैठोगे ना कि यार प्री बोर्ड तो फोड़ ही चुके हैं, बोर्ड तो फोड़ ही देंगे, तब जाके दिक्कतें पैदा हुई मेरे लिए और क्या पता आप में से बहुत सारे लोगों के लिए भी हो। अब बात करते हैं इंग्लिश की, ठीक है। इंग्लिश उस समय यार I scored seventy two और यहां जाते आते मेरे सेवेंटी फोर आए थे, यानी कि अप्रोक्सीमेटली थोड़ा सा पॉजिटिव चेंज है, बट मान सकते हैं कि अप्रोक्सीमेटली इक्वल है। सिमिलरली अगर मैं सोशल की बात करूं, I scored seventy one in pre boards और यहां जाते आते सेवेंटी फोर मुझे लग रहा है, क्योंकि मैंने जब मैच वैच किया था मेरे हिसाब से सेवेंटी फोर आना चाहिए। Eventually I got an A one in this. अगर मैं इसमें बात करूं सोशल की सेवेंटी वन की, ओके सेवेंटी वन आपका आता है ए टू के रीजन में, यहां पे मेरा ए वन हो गया, तो obviously this was also positive change. Sanskrit की बात करूं, मैं पहले से सेवेंटी सिक्स था, तब भी मेरा ए वन रहा, तो आप मान सकते हो कि इक्वल या फिर पॉजिटिव ही हुआ होगा। और अगर मैं F O I T, F O I T बहुत से लोग को पता नहीं है क्या है, मैंने यहाँ पे लिख तो दिया है, फाउंडेशन ऑफ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, ठीक है। क्लास टेंथ में उसको एफ ओ I T बोलते थे मेरे समय में, आपके समय में क्या बोलते हैं मुझे याद नहीं है, लेकिन मेरे समय में एफ ओ I T में आए थे सेवेंटी टू, और ये मेरा ए वन ही था, ठीक है। तो <clears throat> आप समझ सकते हो यार कि कुछ चीजों में नेगेटिव रहा लेकिन बाकी सारी चीजें पॉजिटिव रहा। लोग समझते हैं हर एक एस्पेक्ट में बोर्ड्स आपका प्री बोर्ड ज्यादा अच्छा रहता है, आप प्रिपरेशन ज्यादा करते हो, आप कॉन्फिडेंस ज्यादा रहते हो, लेकिन उस तीन घंटे में क्या होगा आप भी नहीं जानते। ऐसे बहुत सारे लोग रहते हैं जो पढ़ के बहुत आते हैं लेकिन on the day of boards वो भुना नहीं पाते अपने हार्डवर्क को इनटू मार्क्स, ठीक है। फाइनली आपको मार्क्स चाहिए, प्रिपरेशन is an element, आप उस चीज को कैसे यूटिलाइज करते हो उन तीन घंटों में, that's what defines you. इस चीज को यहां पे समझ लो, ठीक है। यहां पे आप देखो यार कि साइंस और मैथ्स में मेरे कम हुए, कुछ कुछ में अप्रोक्सीमेटली इक्वल के आसपास और कुछ कुछ में मेरा ग्रोथ हुआ। यानी कि आपको सबसे पहली चीज आपको सुनिश्चित करनी है कि आप कंप्लेसेंट ना हो जाओ। जितनी प्रिपरेशन प्री बोर्ड्स के समय हुई थी, बहुत सारे लोग एन डी सी देने वाले हैं। अभी ना कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन है, प्रेस्टिजियस कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन है, उसको फोड़ना ही बहुत जरूरी है, इज्जत मिलती है उससे ऑब्वियसली, क्योंकि आप इलेवेंथ में जाओगे केवीपीवाई दोगे, ट्वेल्थ में जाओगे उसके बाद आप I T J E दोगे, बहुत से लोग ड्रॉप भी ले लोगे उसके बाद, ठीक है, फिर आप इंजीनियरिंग में घुस जाओगे। तो कहीं ना कहीं एक संतुलन बनाना आपके लिए, एक ट्रांजिशन बनाना कि कैसा मेरा एक एटीट्यूड रहना चाहिए सब्जेक्टिव एग्जामिनेशंस के लिए, कैसा मेरा एटीट्यूड रहना चाहिए ऑब्जेक्टिव एग्जामिनेशंस के लिए, तो दोनों के बीच में एक you know अच्छा संतुलन बनाना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो एन डी सी भी जितने लोग दे रहे हैं, first of all all the best आप सबको। और जब मैं बात कर रहा हूं कि यार टेंथ के बोर्ड क्या सही में इतने इंपॉर्टेंट होते हैं, अगर आप पूछोगे यार जब मैं इंजीनियरिंग करने जाऊंगा कभी ना कभी प्लेसमेंट्स में क्या मुझे टेंथ का बोर्ड का फर्क पड़ने वाला, मैं बोलूंगा एकदम थोड़ा सा, ऐसा नहीं कि बिल्कुल भी नहीं। मान लो कोई कंपनी आती है, कंपनी कभी भी ऐसा लिख कर नहीं देती है कि यार मुझे जिस बंदे के टेंथ में पचानवे से ज्यादा आए थे वो नहीं चाहिए। मैक्सिमम टू मैक्सिमम कंपनी बोलते हैं पचासी प्लस वाले दे दो, मेरे लिए काफी है, ठीक है। तो अगर आप यहाँ पे पचासी प्लस एंश्योर कर ले रहे हो, you are in a very good cause, और कोई ऐसी कंपनी नहीं होगी जो आपको टेंथ के बेसिस में डिस्कार्ड कर देगी। इस चीज को समझो, जब भी कोई कंपनी प्लेसमेंट्स में आती है ना, तो वो लोग ग्राफ ड्रॉ करते हैं, टेंथ का, ट्वेल्थ का और एक होता है ग्रेजुएशन का, ठीक है। अगर मान लो ग्राफ आपका ऐसे रहा तो कंपनी आपके बारे में बुरा थोड़ा तो सोचेगी ना कि यार टेंथ में बनना इंप्रेसिव था, तब से ग्राफ नीचे ही आ रहा है। अगर मान लो ये आपका हो गया फर्स्ट और इसको कंपनी ज्यादा वैल्यू नहीं करेगी। अगर मैं दूसरा कर्व मानूं या तो ऐसा, यानी कि बंदा मेहनत बड़ा कर रहा है, टेंथ में मान लो उतना शाइनिंग नहीं था, लेकिन तब से उस बंदे ने हार नहीं मानी, उसका will power उसको नीचे जाने नहीं दे रहा है, वो मेहनत कर रहा है और ऊपर जा रहा है। ये हो गया दूसरा बंदा, उसको कंपनी प्रेफर करेगी। और कंपनी सेम वे में जो बंदा टॉप पे ही है उसको भी मेहनत करने के लिए फोर्स करेगी, यार ये बंदा भी यार इसमें कुछ बात तो है, ये बंदा तब से टॉप में बना हुआ है और कभी भी कंप्लेसेंट हुआ नहीं। तो कभी भी आपको बनना है ये वाला ग्राफ मत बनना, ठीक है। ये वाला जो ऊपर से नीचे आ रहा है, सांप सीढ़ी में जो सांप के मुंह में घुस चुका है और वो नीचे ही गिर रहा है, वो चीज आपको नहीं बनना है, ठीक है। जो मैं यहाँ पे ब्लैक से दिखा दे रहा हूं एक बार, वो चीज आपको नहीं बनना है, ठीक है। उसके बाद लोग पूछेंगे हायर स्टडीज में, हायर स्टडीज में भी यार एक स्टेडी ग्रोथ या फिर अगर आप सब में टॉप पे रहोगे आपके लिए फायदेमंद है। हायर ग्रोथ में जब हायर स्टडीज की हम बात करते हैं, आपको बाद में जब फॉरेन में जाके कुछ अच्छा करना पड़ेगा, उस केस में अगर आप नाइंटी प्लस रख रहे हो ना, it's really very good. Companies या फिर जो भी इंस्टीट्यूशन है, जब आप एक ब्रैकेट करते हो ना, बानवे, तिरानवे, चौरानवे, पचानवे, छियानवे, सत्तानवे, ये सब उनके लिए अप्रोक्सीमेटली सेम होता है। सिमिलरली बयासी, तिरासी, चौरासी, पचानवे, छियासठ, सत्तासी, उनासी, ये सारे ब्रैकेट आपके लिए सेम होते हैं, ठीक है। तो इस चीज को समझना कि यार टेंथ की इतनी ज्यादा वैल्यू नहीं है, लेकिन अगर आप पचासी प्लस या फिर नब्बे प्लस स्कोर कर ले रहे हो, आप सबके लिए बहुत ज्यादा फायदा है। हमारे टाइम पे C G P A ten, C G P A nine point eight, मेरी सी जी पी ए टेन थी, ओके, मेरी सी जी पी ए टेन थी, लेकिन उसके बाद भी अगर मैं आप लोग को बोलूं कि यार आज के टाइम पे अगर आप पचानवे छियानवे के आसपास हो, it's not you know that extravagant also, बहुत से लोग आते हैं, लेकिन आप एक सेफ साइड में रहोगे। और एक रियलिटी बताता हूं, honestly class tenth certificate is a true alternative for birth certificate. मैं अपने एक्सपीरियंस से बता रहा हूं, ठीक है। आजकल कोई भी ऐसे बर्थ सर्टिफिकेट का प्रूफ मांगता है ना, बर्थ डेट का प्रूफ, कोई बर्थ सर्टिफिकेट नहीं मांगता, आउटडेट हो चुका है। हर कोई क्लास टेंथ का सर्टिफिकेट मांगता है, क्लास टेंथ का जेरोक्स या फिर ओरिजिनल। तो इस चीज को समझो कि यार ज्यादा दिल से मत लगा लो, मेहनत हम बहुत करने वाले हैं अगले तीन से चार महीने तक, लेकिन अगर मान लो उतना अच्छा रहा भी नहीं, दिल से नहीं लगाना है बेटा, मेहनत उसके बाद भी करनी है। अभी स्ट्रगल चालू हुआ है मेरे भाई, अभी स्ट्रगल चालू हुआ है, मेहनत बहुत आगे तक करेंगे और लाइफ में बहुत आगे तक जाना है, ठीक है। So this it from my side, समय आ गया अब सबसे अल्लाह लेने का, अलविदा।